Sony Meals में आपका स्वागत है। आज बनाने जा रहे हैं गुड़ का खस्ता। गुड़ का खस्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कटोरी गेहूँ का आटा, गुड़ और नारियल और दो इलायची लिए हैं। चार चम्मच रिफाइंड लिए हैं और इलायची को थुर लेना है। थुरा चुका है, अब इसे साइड में रख देंगे।
अब गुड़ लेंगे और एक एक करके सारे गुड़ को इस तरह से तोड़ लेना है, इसे चूर कर लेना है थोड़ा। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है और गैस पर इसे हल्का गर्म करेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। जब हल्का गर्म हो जाए तो गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे चलाकर थोड़ा सा चम्मच से दाब दाब देंगे इस तरह से। बहुत हल्का गर्म करना है, यदि ज़्यादा गर्म कर देंगे तो खस्ता जो है बहुत टाइट बन जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा खाने में स्वाद, इसलिए इसे हल्का ही गर्म करके और गैस को ऑफ़ कर देना है। ना पतला ना मोटा, इस तरह से ही लिक्विड चाहिए और इसे छन्नी में छान लेंगे। जो ईख के छोटे छोटे कोई कोई गुड़ में टुकड़े हल्के हल्के कण जैसे मिल जाते हैं, इसलिए गुड़ को छानना बहुत ज़रूरी है।
मिक्सिंग बाउल में अब आटा लेंगे। आटा आपको जितना चाहिए वो ले लेंगे, लेकिन एक्स्ट्रा आटा लेकर और उसको चाल कर और इसमें थोड़ा सा मिला दे। चाला हुआ ऊपर वाला चलनी में जो आता है उसको मिला देंगे। उससे क्या है, खस्ता आपका बहुत अच्छा बनेगा, आटा हल्का मोटा बन जाएगा। और गेहूं का आटा यदि चक्की में पिसवाते हैं तो आप चक्की वाला भैया से बोलिए कि थोड़ा सा खस्ता जब बनाना हो आपको,
जितना भी आटा चाहिए आपको, एक किलो दो किलो मोटा उतना बोल दें, वे आटा को हल्का मोटा पीस देंगे। बारीक कटा हुआ नारियल और रिफाइंड डाल के मिला लेंगे। मोम मने अच्छे से आटा को मिला लेंगे। यदि आप चिकना आटा का बनाते हैं खस्ता तो उसमें थोड़ा सा रिफाइंड ज़्यादा डाल दें। गुड़ का जो लिक्विड बना के रखे हैं उसे थोड़ा थोड़ा डाल देंगे और उसे मिलाते भी रहना है। एक बैग ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि आपका गीला भी होने का चांस रह सकता है, इसलिए इसे थोड़ा थोड़ा ही गुड़ डालकर और इसे मिला लेना है। गुड़ का जब लिक्विड बनाते हैं तो ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है।
यदि ऐसे बनाएंगे तो खस्ता बहुत अच्छा बनेगा और सॉफ्ट के साथ साथ कुरकुरा भी हल्का रहेगा, बहुत ही अच्छा बनता है। अब इसमें थोड़ा सा और मिला लेंगे।
एक बार इस तरीक़ा से अपने बच्चों को बनाकर लंच बॉक्स में दें या गेस्ट के लिए नाश्ता बनाएँ या अपने खाने के लिए बनाएँ, ज़रूर बनाएँ, देखें आपको कैसा लगता है खाने में। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब इस तरह हाथों से जो शेप देना चाहते हैं वे शेप दे सकते हैं, गोला भी दे सकते हैं, लंबा भी शेप दे सकते हैं या कोई और भी शेप दे सकते हैं। इसी तरह का आटा होना चाहिए एकदम। हाथों में चाहे तो हल्का सा तेल लगाकर भी अच्छे से इसे जो शेप देना चाहे दे सकते हैं। सारे को इसी तरह से बना लेना है। सारे बन चुका है। इधर कढ़ाई गर्म करेंगे, तब तक गर्म हो रहा है तब तक इधर सांचे पर थोड़ा सा रिफाइन लगाकर और हाथों से इस तरीक़ा से दाब लेना है। इसी तरीक़ा से करना है। बार बार सांचे पर तेल नहीं लगाना है। एक बार लगाए, फिर जब चिपकने लगे तब लगा सकते हैं। अब इस कढ़ाई में डाल देंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका था। जितना आपका कढ़ाई में आ सके उतना आप खस्ता को डाल दें और इसे उलट पुलट कर दें। फ्लेम को मीडियम रखें, कभी लो भी कर सकते हैं। लो भी करना पड़ता है क्योंकि खस्ता अच्छे से पक जाए। और इसे ध्यान रखना पड़ता है हमेशा कि उलट पुलट करते रहना है। अब अब इसे निकाल लेंगे। ज़्यादा मोम भी नहीं करना है क्योंकि ये इस तरीक़ा से बहुत सारे टूटने लगते हैं। ज़्यादा मोम कर देंगे तो। और उलट पुलट करते रहना है। बीच में लो भी कर देना है, ध्यान रखना है इस बात को, ताकि अच्छे से अंदर से भी पक जाए।
खस्ता बन के तैयार हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगता है लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।